गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आपने वन वे स्लैब के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है। लास्ट लेक्चर में हमने सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कस किया था। अब हम देखेंगे two way slab. Two way slab किसे कहते हैं हम इसको भी देखेंगे, और टू वे स्लैब में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, किस तरीके से आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा, बस इस तरीके से देखना है। और टू वे स्लैब भी दो प्रकार का होता है, उसमें से आपका बस सिर्फ एक ही प्रकार का क्या है सिलेबस में है। ओके, अब देख लेते हैं two way slab. Two way slab किसे कहते हैं? जब हमारा लेंथ और डिवाइड बाई जो विड्थ होती है, माना जो उसका एल, एल वाई होता है, जैसे लंबाई में, फिर उसका चौड़ाई में उसको एल एक्स कह रहे हैं, जो शॉर्ट स्पैन है उसको एल एक्स बोलते हैं, और जो लंबा स्पैन है उसको एल वाई बोलते हैं। ओके, उन दोनों का जो रेशो है या तो दो से कम है या दो के बराबर है, तो उस प्रकार की जो स्लैब होती है हमारी उसको हम टू वे स्लैब कहते हैं। ठीक है, जनरली हम सब जगह जो प्रोवाइड करते हैं हम टू वे स्लैब प्रोवाइड करते हैं। वन वे स्लैब हमारा कॉरिडोर के ऊपर, बरामदे के ऊपर जो काफ़ी लेंथ में, लंबाई में होता है, वहाँ पर हम वन वे स्लैब को यूज करते हैं। ओके, एक और इम्पोर्टेंट बात, बात आ जाती है टू वे स्लैब के बारे में। जो टू वे स्लैब में कोई भी ट्रांसफर रेनफोर्समेंट देने की आवश्यकता नहीं होती, उसमें हम दोनों ही जोन में, मतलब जो लॉन्गिट्यूडनल में और ट्रांसवर्स में, दोनों में ही मेन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, उसमें हम वितरण छड़ जो होती है डिस्ट्रीब्यूशन, उसे प्रोवाइड नहीं करते। ठीक है, तो L Y upon L X का जो रेशो है या तो दो से कम हो या दो के बराबर हो, तो हम उसको क्या कहते हैं, टू वे स्लैब कहते हैं। और एक और चीज़ ध्यान रखना होगा आपको, जब स्लैब अपने चारों सिरों पर आलंबित हो, ठीक है, चारों सिरों, सिरे मतलब जैसे जो बी स्लैब है इस तरीके से, उसका ये सिरा भी, इधर सिरा भी, मतलब चारों सिरे किस पर रेस्ट कर रहे हैं, आलम्बों पर, मतलब बीम पर अगर वो आके उस पर टिके हुए हैं तो उसको भी हम क्या कहते हैं, टू वे स्लैब बोलते हैं। Two types of simply supported two way slab दो प्रकार की होती है। जैसे अभी चारों कॉर्नर की बात की थी, हमारा ये भी ठीक है कॉर्नर रखा होगा और ये भी फिक्स्ड होगा और ये भी और ये भी, ठीक है, चारों सिरों पर आलंबित होगा, तो उसको हम टू वे स्लैब बोलते हैं। टू वे स्लैब हमारा दो प्रकार का होता है, जब दोनों सिरे फिक्स्ड ना हो, जब हमारे जो दोनों सिरे मतलब इधर का जो सिरा है और इधर का भी सिरा फिक्स्ड ना हो तो एक प्रकार, और दूसरा जब दोनों सिरे फिक्स्ड हो। ये इसको मैंने फिक्स कर दिया और इसको भी मैंने फिक्स कर दिया। जो हमारे सिलेबस में है, ठीक है, डिप्लोमा में जो सिलेबस में है वो पहला है जब दोनों सिरे क्या हो, फिक्स्ड ना हो। जब दोनों सिरे फिक्स्ड हो जाते हैं तो हम अलग तरीके से डिजाइन करते हैं, तो वो हमारे सिलेबस में नहीं है। ओके, तो पहला देख लेते हैं, जब दोनों सिरे फिक्स्ड ना हो तब हम हमारा डिफ्लेक्शन कैसे रहेगा, ठीक है, किस तरीके से हम शियर फोर्स निकालेंगे, मोमेंट निकालेंगे, उनके बारे में देख लेते हैं। ओके, तो एक टू वे स्लैब का फिगर बनाया है हमने, ठीक है। ये हमारा मानो ये लॉन्ग स्पैन है, इसको हम एल वाई बोल रहे हैं, और ये जो है विड्थ जो है इसको हम एक तरीके से एल एल एक्स भी कह सकते हैं, ठीक है। अब हमने क्या किया है, तो पूरे को देखो, जब हमारा लंबा स्पैन था वन वे स्लैब में, हमने क्या माना था, एक स्ट्रिप को जो पूरा एकदम से लेंथ था उसमें हमने एक मीटर लेके चले थे विड्थ में, लेंथ में, ठीक है, ए, एक मीटर बराबर या फिर एक हज़ार एम एम लेके चले थे। बट इस केस में दोनों ही केसों में इन दोनों का रेशो क्या है, दो से कम है, तो हम क्या करते हैं दोनों में ही एक स्ट्रिप मान लेते हैं डिजाइन डिजाइन करने के लिए, ठीक है। तो हमने क्या किया, ये लंबाई में इसमें एक स्ट्रिप ले लिया और एक विड्थ के उसमें भी हमने एक इसके विड्थ के समानांतर भी एक स्ट्रिप ले लिया। तो इस स्ट्रिप को लेने के बाद में हम ये देखेंगे कि इन स्ट्रिपों पर कितना डिफ्लेक्शन रहेगा, कितना शियर फोर्स रहेगा, उस तरीके से हम देखेंगे। ओके, तो ए बी पट्टी पर जो ए बी पट्टी है आपकी, इस पर कितना डिफ्लेक्शन रहेगा, तो ए बी पट्टी पर जो डिफ्लेक्शन हम निकालेंगे, हम एक तरीके से डायरेक्ट फार्मूला का यूज कर रहे हैं, ठीक है, इसको पूरा डिजाइन नहीं कर रहे, ठीक है, फिलहाल अभी हमें इतना ही पढ़ना है। ओके, तो ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन इस तरीके से फॉर्मूला पूछा जाता है आपका ऑब्जेक्टिव में, तो क्या है, ए बी पट्टी पर डिफ्लेक्शन जो होगा डेल्टा एल बराबर five upon three eighty four W L, ठीक है, डब्ल्यू एल मतलब इस लॉन्ग पट्टी पर उसका जो वेट रहेगा वो, और गुणा A B, A B strip का एरिया का square divide by E I, ठीक है। तो आपको निकालना पड़ेगा डेल्टा एल बराबर, ठीक है, इस तरीके से five upon three eighty four. और ये आपने इस तरीके से भी देखा होगा, जब आपने सो में पढ़ा होगा डिफ्लेक्शन वाला चैप्टर, तो उसमें क्या रहता है, जैसे अगर हमारा दोनों सिरे, ठीक है, क्या हो, ठीक है, सिंपली सपोर्टेड हो और उस पर यूडीएल आ रहा हो, ठीक है, तो उसके केस में ये five upon three eighty four W L की घात चार अपॉन ई आई, ये हमारा क्या होता है, डिफ्लेक्शन की वैल्यू होती है बीम के केस में जब उस पर यूडीएल आता है। ओके, तो डेल्टा एल बराबर five upon three eighty four W L A V का square divide by E I. और सी डी पट्टी पर डिफ्लेक्शन क्या होगा, डेल्टा we बराबर five upon three eighty four, बिल्कुल सेम है डब्ल्यू बी, तो डब्ल्यू एल की जगह पर अब की बार विड्थ की बात हो रही है, तो डब्ल्यू बी जो इस वाली स्ट्रिप पर जितना इसका वेट रहेगा वो वाला W B into C D, ठीक है, इसका एरिया का square divide by into divide by E I, ठीक है, ई आई यंग मॉडुलस और आई क्या होता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ओके, और डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू बी क्या है, इस स्ट्रिप का वेट। ओके, और ये वाला डब्ल्यू एल इस स्ट्रिप का वेट, ठीक है।
अब छोटे पार्ट पर आने वाले भार, ठीक है, अब हम इसमें ये देख लेते हैं, हमारे पास में ये कैलकुलेट कर लेंगे, ये भी हम निकाल लेंगे, देखिए ई आई भी निकाल लेंगे, आई बी। अब ये बात करते हैं डब्ल्यू बी और डब्ल्यू एल को कैसे निकालना है। तो डब्ल्यू बी को निकालने के लिए छोटे पार्ट पर आने वाले भार, ठीक है, छोटे पार्ट पर आने वाले भार पर डब्ल्यू बी बराबर एल की घात फोर, ठीक है, लेंथ एल की घात फोर डिवाइड बाई एल की घात फोर प्लस we की घात फोर इंटू डब्ल्यू, ठीक है, डब्ल्यू पूरा slab का वेट आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से रहेगा। तो डब्ल्यू बी यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। और ये वाला क्वेश्चन काफ़ी पूछा गया है, कई बार आया है, मतलब जो ऑब्जेक्टिव है, जब ऑब्जेक्टिव हम क्वेश्चनों को देखते हैं तो ये फॉर्मूला सीधा डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। कभी एल की जगह पे बी फोर कर देगा, कोई एल थ्री भी कर सकता है, तो अलग-अलग तरीके से ये फॉर्मूला पूछा गया है। ओके, तो डब्ल्यू बी बराबर एल की पावर फोर और डिवाइड बाई एल की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर का इंटू मल्टीप्लाई में डब्ल्यू। ओके, अब देख लेते हैं दूसरा, तथा बड़े पार्ट के लिए जो लॉन्ग स्पैन है, अभी हमने शॉर्ट स्पैन के लिए डब्ल्यू बी की वैल्यू देखी, अब डब्ल्यू एल की वैल्यू देख लेते हैं इसके लिए, ठीक है। तथा बड़े पार्ट पर आने वाला भार डब्ल्यू एल बराबर बी की power four divide by L की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर इंटू डब्ल्यू। देखो इन दोनों में क्या अंतर है, जब हम डब्ल्यू बी ले रहे हैं, ठीक है, विड्थ वाला ले रहे हैं तो आपको लेंथ लेनी है, ठीक है, तो एल की पावर फोर, ठीक है, और बाकी ये सब सारी चीज़ें सेम हैं, ठीक है। और जब हम लॉन्ग स्पैन ले रहे हैं तब हमें ये वाली चाहिए, बी की power four divide by L की पावर फोर प्लस बी की power four into W, okay. और दूसरा, दूसरे तरीके से जब अगर हमने डब्ल्यू निकाल लिया तो हम टोटल जो डब्ल्यू वेट था ये, इसमें ऐसे अगर डब्ल्यू बी की वैल्यू माइनस कर दें तो डब्ल्यू एल को हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, या तो इस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं या फिर डब्ल्यू में से डब्ल्यू बी की वैल्यू कम कैलकुलेट कर लेंगे तो उससे भी हम निकाल सकते हैं। तो हम जानते हैं डब्ल्यू बराबर W L plus W B, okay. W L निकालना है तो इसमें से इसे माइनस कर देंगे, ओके। तो हम लॉन्ग स्पैन के लिए और शॉर्ट स्पैन के लिए डब्ल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं निकाल लेंगे। दूसरा डिफ्लेक्शन किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं तो उसके फॉर्मूले से हम डिफ्लेक्शन भी निकाल लेंगे। अब बात करते हैं शियर फोर्स की कि शियर फोर्स हम किस तरीके से निकालेंगे। तो shear force on short span, जो छोटा वाला स्पैन है ये वाला, ठीक है, इस पर हम क्या देखेंगे, शियर फोर्स की वैल्यू देखेंगे। तो कैसे निकालेंगे, one by third W into B, ठीक है, डब्ल्यू टोटल लोड और इंटू we width रहेगा, ठीक है। तो shear force on short span, shear force on short span बराबर one by third W into B, okay. अब दूसरा देख लेते हैं shear force on long span. Long span के केसेस में क्या हो जाता है, एल बाई बी divide by two plus L by B into W into B. तो देखो डब्ल्यू इंटू बी तो ये सेम रहेगा और एल बाई बी दोनों जगह जोड़ा गया है, ठीक है। तो एल बाई बी दोनों का रेशो और plus divide by two plus L by B का ratio, okay, into W into B, okay. तो ये निकाल देंगे हम shear force on long span. Short span के लिए वन बाई थर्ड डब्ल्यू इंटू बी और shear force on long span L by B divide by two plus L divide by B into W into B, okay. आपको देखो, आपको फॉर्मूले ही ये डायरेक्ट पूछे जाएँगे, कभी-कभी इनकी वैल्यू दे रखा होगा तो डायरेक्ट आपको निकालने के लिए बोल दिया जाएगा, नहीं तो सभी ज़्यादातर जो सवाल दे रखे हैं उसमें डायरेक्ट वैल्यू पूछा गया है, ओके। डायरेक्ट ये फॉर्मूले पूछे गए हैं और उनको देखकर ही हम समझकर इसको क्या लगाना है, ऑब्जेक्टिव में टिक लगाना है, ओके। अब देख लेते हैं बेंडिंग मोमेंट। काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि बेंडिंग मोमेंट को कैसे कैलकुलेट करेंगे। बेंडिंग मोमेंट करते हैं इसको ग्रेसअप रैंकाइन फॉर्मूले से। ग्रेसअप रैंकाइन फॉर्मूले ने, ठीक है, एम एक्स शॉर्ट स्पैन के लिए, ठीक है, इसके लिए एम एक्स बराबर शॉर्ट के लिए शॉर्ट स्पैन और ये हमारा एम वाई लॉन्ग स्पैन, ठीक है। शॉर्ट स्पैन के लिए एम एक्स बराबर alpha X into W into L X का होल स्क्वायर। एल एक्स की जगह पे हम बी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो alpha X W into L X का होल स्क्वायर और लॉन्ग स्पैन के लिए एम वाई बराबर alpha Y into W into L Y का होल स्क्वायर। और जो अल्फा एक्स और अल्फा वाई की जो वैल्यू कैलकुलेट करेंगे वो कोड से हम निकाल लेंगे। और जो अल्फा एक्स और अल्फा वाई की वैल्यू हमारी डिपेंड करती है L Y upon L X के रेशो पर। तो L X upon L Y upon L X के रेशो के हिसाब से हम क्या कर देंगे, ठीक है, L Y upon L X के, ठीक है, L Y upon L X के रेशो से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, अल्फा एक्स और अल्फा वाई की वैल्यू हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ओके। तो एम एक्स की वैल्यू और एम वाई की वैल्यू हम लॉन्ग स्पैन के लिए और शॉर्ट स्पैन के लिए दोनों के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं। और ये डायरेक्ट फॉर्मूले भी पूछे गए हैं। आपको डब्ल्यू की वैल्यू दे रखी हो, ये वैल्यू दे रखी हो और अल्फा की वैल्यू भी दे रखी हो, तो आप डायरेक्ट एम एक्स और एम वाई की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। Check for deflection, check for deflection के लिए सिंपली सपोर्टेड स्लैब के लिए इसकी वैल्यू जो है, ठीक है, डिफ्लेक्शन की वैल्यू कितने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, 35 से, ठीक है, 35 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जब हमारा केस आता है सिंपली सपोर्टेड स्लैब के केस में जो वैल्यू है, ठीक है, डिफ्लेक्शन की जो वैल्यू है, ठीक है, पार्ट वाइज डिफ्लेक्शन की वैल्यू जो है वो कितने से अधिक ना हो, 35 से कम ना हो, ठीक है। एक सेकंड, हाँ। और दूसरा कंटिन्यूस slab के लिए ये वैल्यू कितने से ज़्यादा ना हो, 40 से ज़्यादा ना हो। सिंपली सपोर्ट, देखो ये डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, सिंपली सपोर्टेड slab के लिए, ठीक है, 35 से कम हो डिफ्लेक्शन की वैल्यू, और कंटिन्यूस slab के लिए ये वैल्यू 40 से अधिक ना हो, ठीक है। तो हम देखेंगे वन वे slab देखा हमने, टू वे slab देखा, जो इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट थे जो डायरेक्ट पूछे जाते हैं उनको हमने डिस्कस किया है। इसके बाद में कुछ ऑब्जेक्टिव हम लेंगे, सिंपली सपोर्टेड इसके भी लेंगे, वन वे slab के और टू वे slab के भी लेंगे, और दोनों में से जो हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगेगा, ठीक है, और क्वेश्चनों को निकालेंगे, जो जितने भी माना पचास सौ क्वेश्चन दे रखे होंगे slab में से, उन क्वेश्चनों को आपके साथ में डिस्कस कर देंगे, तो slab का भी हमारा पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। डिजाइनिंग हमें करनी नहीं है फिलहाल, क्योंकि आपका जो पेपर है वो ऑब्जेक्टिव होगा, सिर्फ हमें पॉइंट टू पॉइंट याद रखना है कि किस पॉइंट पर किस तरीके से सवाल पूछा जा सकता है। जैसे वन वे slab में और टू वे slab में हमने ये भी बताया, जैसे Reinforcement कैसा रहता है, उसका डाया कितना रहता है, ठीक है, मिनिमम कितना रहता है, ठीक है, उन चीज़ों के बारे में आपको बताया, डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कितना रहता है, तो वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और उस तरीके से ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में बनेंगे, जो मतलब शियर फोर्स से बन सकते हैं, यहाँ से ये क्वेश्चन बन सकता है, शियर फोर्स पर एक क्वेश्चन कई बार आया है, ठीक है। और ये हमारा लॉन्ग स्पैन और शॉर्ट स्पैन के लिए जो लोड निकालते हैं वो भी पूछा गया है, और डिफ्लेक्शन के फॉर्मूले भी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये फॉर्मूले, ठीक है, और ये दोनों फॉर्मूले, ठीक है, ये बिल्कुल सेम है, बस एल की जगह पे बी हो जाएगा। किसके लिए, जब हम डब्ल्यू एल निकालें, बी निकालें तो यहाँ पे एल लेना पड़ेगा, और एल हो यहाँ पे तो बी लेना पड़ेगा, बाकी ये चीज़ें सेम रहेंगी, ठीक है। और ये शियर फोर्स की वैल्यू यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, और उसके बाद में बेंडिंग मोमेंट से, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्लैब में से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ से, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम आपको क्या कराएंगे, ऑब्जेक्टिव कराएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितना भी हम ऑब्जेक्टिव करा पाएँ, कम से कम 500-600 हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है। कम से कम 200-300 क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव हो जाने चाहिए, हम कोशिश करेंगे। अभी जैसे जितना टाइम बचा है हम आरसीसी ड्राइंग के भी और आरसीसी स्ट्रक्चर के भी, ठीक है। और जो हमें पॉइंट अगर हमने कुछ मिस कर दिए होंगे तो हम ऑब्जेक्टिव के थ्रू उन पॉइंटों को क्या कर लेंगे, कवर कर लेंगे। तो आपको अच्छे से पढ़ना है इनको, आप जो जितना भी पुराना वीडियो जितना पढ़ाया है उनको आप क्या कर लीजिए, रिवीजन कर लीजिए, जिससे हम ऑब्जेक्टिव जब कराएं तो आपको उन ऑब्जेक्टिवों को करने में कोई परेशानी ना हो। तो आपको ध्यान रखना है और आपको सबको रिवीजन कर लेना है। अब हम ऑब्जेक्टिव की सीरीज लेके चलेंगे पूरा, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव जितना भी आता है उनको हम कवर करेंगे कि आरसीसी स्ट्रक्चर में वहाँ से क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जा सकता है, अगर आरसीसी में आता है तो इतना ऑब्जेक्टिव आपको हम करा देंगे, ठीक है। बस बशर्ते आपको वो क्वेश्चन आपका छूटे ना और तैयारी आपकी अच्छी हो, ठीक है। तो दो सब्जेक्ट हैं, दोनों सब्जेक्ट आपके पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। इसमें टू वे slab में भी और वन वे में भी जैसे अब तक मैंने जो पढ़ाया, जैसे इंट्रोडक्शन पढ़ाया, फिर वर्किंग स्ट्रेस मेथड पढ़ाया, फिर आपको लिमिट स्टेट मेथड पढ़ाया, फिर उसके बाद में सीयर बॉन्ड या बॉन्ड स्ट्रेंथ वाला चैप्टर पढ़ाया, फिर उस सिंगली Reinforced बीम पढ़ाया, फिर डबली Reinforced बीम, फिर टी बीम, टी बीम के बाद में कॉलम, कॉलम के बाद में प्री स्ट्रेस, प्री स्ट्रेस के बाद में आपका वन वे slab और टू वे slab. जितना आपका सिलेबस में था, ठीक है, एक आध पॉइंट छूट जाता है तो हम उसको ऑब्जेक्टिव में कवर कर लेंगे। जहाँ तक मैं समझता हूँ आपके सभी पॉइंटों को मैंने कंप्लीट किया है, ठीक है। कुछ हैं जैसे कुछ न्यूमेरिकल और होने चाहिए थे, मैं मानता हूँ, बट आपका ऑब्जेक्टिव पेपर आ रहा है इसलिए मुझे न्यूमेरिकल थोड़े से मैंने कम कराए हैं, नहीं तो मैं अब जैसे अब मानो मेरा कंप्लीट हो जाता तो मैं इसके बाद में शुरू से लेके सारे करीब पंद्रह से बीस आपको न्यूमेरिकल करा देता, जिससे आपके और कंसेप्ट बन सकते थे। बट ऑब्जेक्टिव पेपर है तो अब हम ऑब्जेक्टिव की तरफ चल पड़ेंगे, ठीक है। तो पंद्रह दिन हमारे पास हैं, तो पंद्रह दिन में हम पंद्रह से बीस दिन में आपको पूरा ऑब्जेक्टिव जितना हो सकता है हम कंप्लीट कराने की कोशिश करेंगे और पूरा करा देंगे। तो आपको बस सिर्फ ये करना है, आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, ठीक है, और पुरानी वीडियो को देख लेना है जिससे आपको ऑब्जेक्टिव करने में कोई परेशानी ना हो। तो इस वीडियो में इतना ही, और आगे अब हम ऑब्जेक्टिव क्यों करेंगे और बाकी एक क्विक रिवीजन की वीडियो बनाएंगे अभी एक दो, एक से दो हम, जिसमें हम शुरू से लेके एंड तक जितना भी हमारा रहेगा उनको हम पॉइंट बाय डिस्कस करते रहेंगे कि यहाँ से ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, ये ऑब्जेक्टिव पूछा, बट शॉर्ट फॉर्म में, बहुत शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे हम उनको, पूरा डिटेल नहीं करेंगे, बस उसको हम डिस्क्राइब कर देंगे और उसको इस तरीके से हम एक, एक से दो घंटे की जो भी हो वीडियो बना देंगे, तो आपको वो भी देख लें, देख लेनी है, जिससे आपके और कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे और क्वेश्चन भी आपका नहीं छूटेगा। ओके, चलो ठीक है, तो फिर है, थैंक यू।